तो कुछ समय पहले मैंने Samsung A53 5G रिफर्विस्ट कैसीफाई से मंगवाया था दोस्तों तो जब ये आया था 30 ओक्टूबर को पर्सो तो पर्सो से ही इसमें प्रॉब्लम्स आ रहे थे ये डिवाइस आटोमेटिक रिस्टार्ट हो रहा था कभी 10 मिनट कभी 15 मिनट कभी तुरं है वो रिटर्न होने वाला है तो यहां पर एक और मिजर प्रॉब्लम्स इस डिवाइस के साथ आ चुकी है यहां पर आप देख सकते हैं यह है डिवाइस जिसको मैं दो दिनों से यूज कर रहा हूं तो लगतार यह रिश्टार्ट हो रहा है तो आज जो है इसमें एक मिजर प्रॉब्लम आ रही है कि अब जो है यह फोन ऑन ही नहीं हो रहा है तो यहां पर आप देख सकते हैं तो यहां पर कैशिफाई जो है वो बताता है कि 32 पॉइंस चेक किया गया यह तो मेरा डिवाइस दो दिन में ही डेट हो चुका है अब क्या प्रॉब्लम है यह मुझे नह प्रॉब्लम होगा कैशिफाई से मैंने वाट्सेप पे इन से कॉंटेक्ट किया तो इन्हों ने बताया है कि जो है यह कल पीकप होगा और छे से साथ दिनों में यह जो है कैशिफाई के ओफिस में पहुंचेगा और उसके बाद डाइगनोस किया जाएगा और उसके बाद refund मिलेगा तो जो है वो काफी लंबा प्रोसेस है दोस्तों पताया जा रहा है कि इसमें लगवाग 10-12 दिन लगेंगे तो यहाँ पर जो है वो service मुझे इसकी ठीक नहीं लगी क्योंकि अगर आप flip card से order करते हैं या पहले लेकिन cashify में अभी जो है वो 10-15 दिनों का समय लगेगा मुझे नहीं पता कि कितना समय यह लेंगे अभी मैं कल 2 नवंबर है कल यह device पीक अप होगा पीक अप होने के बाद जो है वो यह return होगा और उसके बाद फिर यह चेक करेंगे और फिर जो है वो refund देंगे तो यह जो चेक है वो आप पहले ही कर लेते हैं अब इस device में तो मुझे यह तो problem नहीं आती है बाकी देखते हैं क्या process होता है कितना दिन में यह payment मेरा देता है refund और इस device की price की बात करें तो refurbishing good condition मुझे 19,299 रोपीज का यह device मैंने buy किया है तो देखते हैं कब तक refund देता है और क्या उनके तरफ से reply आता है तो मैं मैं बता हूँ आप से next video में तता के लिए जैहिंत वंदे मात्रों